हेलो स्टूडेंट्स, मैं Deepak Sir और क्लास टेंथ के लिए आज हम टॉपिक डिस्कस करेंगे जो कि है laws of reflection of light, जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जो एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट भी है और बहुत आसान भी है। तो आज जो हमारा टॉपिक होगा, हम डिस्कस करेंगे कि laws of reflection of light क्या होता है। ठीक है, तो laws of reflection of light का मतलब होता है, सबसे पहले तो Reflection of Light का मतलब होता है the bouncing back of light rays when fall on smooth and well polished surface is called reflection of light. इसका मतलब ये है कि अगर हमारे पास एक मिरर होता है, उस मिरर के ऊपर जब कोई incident ray of light fall करती है उस मिरर के साथ, और जिस जगह पर, जिस मिरर के जिस पॉइंट पर वो incident ray of light touch करती है, now that is called point of incidence. ठीक है, उसके बाद टकराने, जैसे यहाँ पे अगर हम देखें तो एक इंसिडेंट रे ऑफ लाइट आ रही है, मिरर के साथ स्ट्राइक किया, स्ट्राइक के बाद मिरर ने उस लाइट को दूसरी दिशा में वापस रिफ्लेक्ट कर दिया, तो बाउंस बैक कर दिया, now that is called reflection of light. ठीक है, तो incident ray of light I, mirror के इस पॉइंट पर हिट किया, स्ट्राइक किया, वो now that point is called point of incidence. उसके बाद वो भी हमारे पास है रिफ्लेक्टेड रे। तो आज हम Reflection of Light नहीं बल्कि उसके लॉज पढ़ेंगे। तो ला, जो Reflection of Light होती है उसके दो लॉज हमारे पास होते हैं। तो पहला लॉ है, कहता है अकॉर्डिंग टू this law, कहता है ये लॉ ये कहता है the incident ray, अगर आप देखें सबसे पहले तो <coughs> ए ओ इंसिडेंट रे है, ओ बी रिफ्लेक्टेड रे है और ओ एन ये हमारे पास एक नॉर्मल है। ठीक है, तो ओ एन हमारे पास क्या है, नॉर्मल है। तो इसका जो पहला लॉ ये कहता है कि जो इंसिडेंट रे हो, मतलब जो इंसिडेंट रे होती है, जो रिफ्लेक्टेड रे होती है और जो नॉर्मल होता है, वो ये तीनों कहाँ लाई करते हैं, एक पॉइंट पर, एक ही जगह पर ये लाई करते हैं। और कौन से पॉइंट पर, at the point of incidence. देखिए अगर हम देखें तो ये हमारे पास इंसिडेंट रे ऑफ लाइट है, कहाँ पे मिरर के किस पॉइंट पर स्ट्राइक किया, ओ पर। फिर रिफ्लेक्टेड रे ऑफ लाइट भी ओ से ही शुरू हो रहा है, now normal भी ओ से ही शुरू है। ठीक है, तो हम कह सकते हैं the according to the first law of reflection of light, the incident ray, the reflected ray and normal all lie at the same point. Now the point is called point of incidence. तो कहाँ पे लाई कर रहे हैं, पॉइंट ऑफ इंसिडेंस पर। तो ये पहला लॉ है। एक बार और रिपीट करते हैं, तो Reflection of Light का जो फर्स्ट लॉ ये कहता है कि जो इंसिडेंट रे होती है, जो रिफ्लेक्टेड रे होती है और जो नॉर्मल होता है, all lie on the same plane. ठीक है, मतलब reflected ray, incident ray, reflected ray और नॉर्मल जो होता है वो सारे ये तीनों कहां पर लाई करते हैं, एक ही प्लेन पर, एक ही पॉइंट पर। Now that point is called point of incidence. ये फर्स्ट लॉ था। उसके बाद सेकंड लॉ, तो according to the second law of reflection of light कहता है, सबसे पहले मैंने आपको प्रीवियस टॉपिक में ये पढ़ाया था कि एंगल ऑफ इंसिडेंस क्या होता है, एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन क्या होता है, थोड़ा सा आपको बताएँ। और तो एंगल ऑफ इंसिडेंस का मतलब है कि हमारी जो इंसिडेंट रे है इसने कितना एंगल बनाया इस नॉर्मल के साथ, now that is called angle of incidence. तो इंसिडेंट रे ऑफ लाइट जितना एंगल बनाती है इस नॉर्मल के साथ, now that is called angle of incidence and it is denoted by angle I, ठीक है। उसके बाद होता इसके उसके बाद होता है एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन। इसका मतलब हाँ, ये जो रिफ्लेक्टेड रे है, इस रिफ्लेक्टेड रे ने इस नॉर्मल के साथ कितना एंगल बनाया उससे हम कहते हैं angle of reflection and it is denoted by angle R, ठीक है। तो फिर ये कहता है कि the angle of incidence angle I is equal to the angle of reflection, मतलब जितना इंसिडेंट रे ऑफ जितना incident ray of light angle बनाती है इस नॉर्मल के साथ, उतना ही एंगल रिफ्लेक्टेड रे भी बनाती है नॉर्मल के साथ। फॉर एग्जांपल अगर यहाँ पर हमारी जो इंसिडेंट रे अगला लाइट ने अगर 45 डिग्री बनाया है, तो अगर हमारा जो incident ray of light angle है 45 डिग्री, तो हमारा जो रिफ्लेक्टेड जो एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन है वो भी होना चाहिए 45 डिग्री या समथिंग एल्स फॉर एग्जांपल, ठीक है। इसका मतलब जो एंगल आई होगा, जो एंगल ऑफ इंसिडेंस होगा, वो होगा एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन के बराबर। तो ये हमारे कुछ लॉज थे। उसके बाद हमारे पास होता है normal incidence क्या होता है। देखिए ये हमारे पास डायग्राम है, तो यहाँ पे एम एम डैश जो एम एम डैश एक मिरर है, ठीक है, और ये आपने लिया है प्लेन मिरर। तो अब, अ, normal incidence पे वापस चलते हैं। तो कहता है अगर हमारे पास एक रे ऑफ लाइट है, जब वो रे ऑफ लाइट जब वो ray of light when a ray of light is incident normally or perpendicularly on a mirror is reflected back along the same path is called angle of, uh, sorry normal incidence. Normal incidence का मतलब होता है हमारे पास एम एम डैश एक मिरर है और इस एम एम डैश मिरर के ऊपर एक इंसिडेंट रे ऑफ लाइट ने स्ट्राइक किया, ठीक है, मतलब ये ऊपर से इंसिडेंट रे ऑफ लाइट आई, यहाँ पर स्ट्राइक किया ओ पर, now that is called O is called point of incidence. और जिस रास्ते से इंसिडेंट रे ऑफ लाइट आई थी रिफ्लेक्शन के बाद भी अगर वो उसी पाथ से वापस जाती है तो उसे हम कहते हैं normal incidence. Because क्यों? क्योंकि इस केस में जितना angle of angle of incidence और एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन जो है वो जीरो होता है, ठीक है, क्योंकि because the angle of incident as well as angle of reflection of reflection for such a ray is zero degree, ठीक है। Thank you.